और हड्डी मजबूत तो सब मजबूत हो तो ठीक है, रिएनफोर्समेंट है ना। तो ये पहले तो हड्डी पहले ठीक करिए, इसके बाद है वो मज्जा के लिए, और उसके बाद वीर्य, मतलब जो मेन ताकत है वो तो वीर्य की है, वो तो जैसे गाड़ी में पेट्रोल ऐसे शरीर में वीर्य है, बराबर। नमस्ते, आज आपको मैं क्या कहूँ, सब दुनिया आज परेशान है क्योंकि ताकत कम है, इम्यूनिटी कम है, चला नहीं जाता, हिमालय जाने की इच्छा है लेकिन चढ़ेंगे कैसे, हड्डी दुखती है, घुटने दुखते हैं, ताकत ही नहीं, हड्डियों में ताकत नहीं, मसल में भी ताकत नहीं, कहीं ताकत ही नहीं है। रात को जैसे वैसे बिस्तर तक पहुंचते हैं और कब सो गए वो तो बेसुध ही हो जाते हैं, बेसुध बनते हैं। तो ऐसी सब कंप्लेंट्स है। बहुत सारी स्त्रियां हैं, उनको भी कमर दर्द बहुत है, पुरुषों को भी है, ऐसा कुछ नहीं। घुटने आजकल बदलना पड़ता है और ये सब करना पड़ता है। क्यों ना हम पहले से ये केयर करें। देखिए अपने यहाँ जो ये एक मिसाल के लिए बोलता हूँ, यहाँ जो ये नारियल का रखा है, नारियल रखा है ना, ये तोड़ के रखा आधा, तो ये देखिए ऐसे कि ये जो ऊपर का है वो हमारा ये कठिन भाग है, राइट। उसके अंदर जो ये सफ़ेद दिखता है वो मज्जा है, और अंदर पानी भी होता है, मतलब वो तो सर्कुलेशन, और इसके लिए अभी पानी इसके अंदर जितना उतरेगा उतना वो नरम और स्वीट बन जाता है। तो ये एक प्रक्रिया है। तो ये जो चीज़ है तो ये ही हमें करना है, हड्डी आपकी ठीक पहले करना, क्योंकि ये सप्त धातु है। खाना जब बनता है और खाया हमने तो उसके पहले खून बनेगा, खून के बाद पहले रस बनेगा, रस के बाद खून, खून के बाद है मांस, ऐसे बनता जाएगा। तो फिर मेद के बाद पहले हड्डी बनेगी, और हड्डी मजबूत तो सब मजबूत हो तो ठीक है, रिएनफोर्समेंट है ना। तो ये पहले तो हड्डी पहले ठीक करिए, इसके बाद है वो मज्जा के लिए, और उसके बाद वीर्य, मतलब जो मेन ताकत है वो तो वीर्य की है, वो तो जैसे गाड़ी में पेट्रोल ऐसे शरीर में वीर्य है, बराबर है। तो ये काम है, सात सात दिन का कोर्स कीजिए पहले, और ऐसा बीच में बीच में बीच में करते रहिए। ये हम कचरा पट्टी खाते हैं ना, उसका कुछ काम नहीं है, ये भेल खाने से नहीं काम होगा, ये तो ऐसी चीज़ें खाने से ही हड्डी अच्छी बनेगी। तो ये पहले क्या, ये देखिए गोंद है, लेकिन ये पोस्ट ऑफिस वाला गोंद जो बोलते हैं ना कि जो चिपकता भी नहीं है वो नहीं लेना है, एकदम अच्छा गोंद। इसमें बहुत प्रकार आते हैं, इसकी चिकनास ऐसे थोड़ा सा टुकड़ा करके टेस्ट कर लीजिए, चिपक जाएगा, चिपक जाएगा तो अच्छा है। ये गोंद है, उसकी ये चूर्ण बनाया है, ये गोंद पाउडर करके रख दिया है। उसका ये अभी जो है लगभग इतना ये इतना ही गोंद डेढ़ ग्राम जैसे है वो उतना ही लेना है। ये अंदर ये पाउडर, ये इसकी ही पाउडर यहाँ लिए है मैंने, वजन करके रखी है। आपको एक बार जजमेंट आ गया, दो चार कम ज़्यादा आ जाएंगे थोड़े, तो कोई ज़्यादा ये नहीं होता। और ये जो गोंद है वो दूध में मिलाना, ये अभी जो है पाव कप दूध लीजिए, जितना दूध की आपकी कैपेसिटी होगी। और आपको थोड़ा टेस्ट के लिए अंदर ये मिश्री भी डाल सकते हैं। मिश्री कौन सी? ये जो पत्थर शुगर आती है वो ला के उसकी पाउडर घर में बनाना, यही एक तकलीफ़ है। लेकिन एक बार करके रखिए वो चलती है। ये नहीं हुआ तो पतासा मिलेगा तो उसकी पाउडर करके रख दीजिए तो भी चल जाएगी। लेकिन डायरेक्ट शुगर आती है ना सफ़ेद, वो काम का नहीं है। तो ये आप लेके इसके अंदर डाल दीजिए थोड़ी टेस्ट के लिए, और ये आपको पीना है। ऐसे ही ये इसके साथ ये पी जाना है। दिन में तीन बार कम से कम ऐसा कीजिए, हफ्ते भर करते रहिए। एक बार हफ्ता ये हो गया, अभी ये एक हमारी हड्डी के लिए का कोर्स इधर छोड़ दिया। अब आगे मज्जा, ये, ये जो है ना अंदर, तो ये Coconut जो है उसके ये निकाल के पीस करके ये टुकड़े निकाले हैं, और उसको ये पीस करके ये ऐसे Coconut का मिक्सर भी निकालिए। आजकल वो जो आती है ना उस पर छलनी जैसा कुछ आता है, उस पर नहीं मत कीजिए, मिक्सर में हो सकता है, इसलिए टुकड़े करके रखे हैं। देखिए ये Coconut ही है, और ये ऐसे हो गया तो उसको अभी इतना इतना ले लीजिए और इसका दूध निकालना है, Coconut का दूध। ये बहुत ही बढ़िया है, Coconut के दूध है। ये देखिए एक लगभग है वो एक पाव कप तो दूध निकलना ही चाहिए, उतना दूध, और थोड़ा ज़्यादा ले सकते हैं एकदम। ये तो मैंने बहुत सारा Coconut पीस के रखा है, हाँ अभी तीन चार लोग हैं ना घर में, तो ये जो है वो बाजू में रख दिया अभी। इसके बाद ये जो दूध है ये लगभग ये है जो बीस एम एल तक का दूध लीजिए और पाव कप ऐसे ले लीजिए, और ये दिन में दो बार लेना है। तो ऐसा कुछ एक एक चम्मच चम्मच का क्या हिसाब रखेंगे, लेकिन थोड़ा सा संभाल के, एकदम ग्लास भर के दूध में ये थोड़ा सा दूध डालेंगे ऐसे नहीं चलेगा। तो ये जो दूध निकला है ये Coconut का मिल्क है ये, और ये अभी दूसरा भी काम आता है, लेकिन कभी बताएंगे आपको कि इसकी एक बहुत अच्छी रेसिपी होती है। लेकिन ये Coconut का दूध, शक्कर चाहे तो थोड़ी डाल के पी जाइए, ये दो बार ले लीजिए। सात दिन तक ये मज्जा शरीर की है ना, सब नसें है, अंदर का जो मज्जा धातु है वो पुष्ट करना है। और उसके बाद अभी आएंगे वीर्य पर। ये दस बा-, बादाम जो है ये, ये भिगा के रखना और इसका छिलना, ये निकल गए तो ये ऐसे पेस्ट बना लेना उसकी। ये रात भर भिगाएंगे तो ऐसी फर्स्ट क्लास बनेगी, नहीं तो नहीं बनेगी, वो कठिन होता है। तो ये ऐसे ये लेके दस बादाम की है ये, और ये लेके दूध में डालिए, ये ऐसा इतना दूध ले लीजिए, आधा कप जैसे है, और ये दूध में डाल के उबालिए। जैसे खीर बनना शुरू हो जाएगी, थोड़ा दूध घट बनेगा, ऐसे खाली एक दो मिनट अग्नि दिखाना नहीं है, उबा उबालना है उसको। तो बाद में अंदर शक्कर, वो भी मिश्री की शक्कर और थोड़ा घी, ये डाल के पी जाइए। और देखिए आपकी सात तारीख इक्कीस, सात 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 ऐसे तीन बार किया, इक्कीस दिन का एक कोर्स, तो पहले ही आपका सब रिजल्ट आ ही जाएगा। लेकिन ये चालू रखिए। और जो जवान आदमी है और बूढ़े हैं जिनके अभी तकलीफ़ है, वो तो लेना ही है। स्त्रियां तो बेचारी दिन भर खड़ी रहती है, कमर दुखी तो होती है, उनके मासिक धर्म है, डिलीवरी है, इससे भी कमर दुखी होती है, उसके लिए भी हड्डी के लिए लेना ही है। और जो घुटने हैं वो भी संभालने हैं। और इसका अधिक उपयोग क्या है कि ये सब मिलके दिमाग एकदम फर्स्ट क्लास रहेगा, क्योंकि ये brain के ही टॉनिक है, ऐसे समझिए, क्योंकि brain में भी ये मज्जा वगैरह सब चाहिए, वीर्य। तो ये आप कीजिए, हमें लिखिए। अभी आप कहेंगे ये कहाँ मिलेगा, सब बाज़ार में मिलता है, खाली देख के लाना है कि ये अच्छी चीज़ मिली है नहीं मिली है। Coconut भी बिना पानी का और इतना छोटा सा Coconut लेके आएंगे, वो पूजा के Coconut, वो क्या लोग भगवान को ऐसे देते हैं। अच्छा Coconut लीजिए और फिर देखिए प्रताप क्या होता है ये सब होम रेमेडी का। नमस्ते।